हेलो दोस्तों, मैं नील आप सभी का स्वागत करता हूँ हमारे अपने यूट्यूब चैनल पे, जिसका नाम है we are farmers. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि यल आकार की तांबा धातु की रॉड की मदद से ज़मीन के अंदर का पानी कैसे देखते हैं, इस विधि को किस तरीके से इस्तेमाल करना है, यह विधि इस्तेमाल करते समय आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है और इस विधि की सच्चाई क्या है, इसके बारे में पूरी की पूरी जानकारी आप इस वीडियो में देख पाएंगे। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि ऐसी वीडियो आप आगे भी देख सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, सबसे पहले हम विधि के बारे में जानेंगे कि यह पूरी की पूरी विधि क्या है और बाद में हम आपको बताएंगे कि इस विधि की सच्चाई क्या है। सबसे पहले आपको दो यल आकार की तांबा धातु के रॉड लेने हैं जो आकार, लंबाई और मोटाई में एक समान होनी चाहिए। इसके रिगार्डिंग मैंने पहले ही एक वीडियो बनाई है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ध्यान रखें, इस विधि को इस्तेमाल करते समय आपको पैरों में चप्पल नहीं पहननी है। उसके बाद आप यह यल आकार के रॉड अपने हाथों की मुट्ठियों में कुछ इस प्रकार पकड़ लीजिए और आपका जो हाथों का अंगूठा है वह बाकी शेष उंगलियों के ऊपर आप यहाँ पे लपेट लें। उसके बाद यह यल आकार के रॉड आप अपनी छाती के नज़दीक कुछ इस प्रकार पकड़ें और जब आप यह रॉड पकड़ ले तो उसके बाद आपको ज़मीन के ऊपर नंगे पैर धीरे धीरे चलना है। यह और एक चीज़ यहाँ पे आपको याद रखनी है दोस्तों कि आपकी हाथों की जो मुट्ठी है उसे आपको ज़्यादा कसकर भी नहीं पकड़ना है, ना ही ज़्यादा लूज छोड़ना है। बस उसे कुछ इस प्रकार आप पकड़े कि आपकी हाथों की जो आप यल आकार की रॉड पकड़े हो उस रॉड की मूवमेंट यदि होना चाहती है तो वह आराम से हो सके। ऐसा माना जाता है दोस्तों, जहाँ पे ज़मीन के अंदर पानी होता है वहाँ पे यह यल आकार की रॉड एक दूसरे को क्रॉस करते हैं। सबसे पहले आप हाथों को छाती के नज़दीक पकड़ें और जैसे ही इस रॉड में एक दूसरे को क्रॉस करते हैं या आपकी शरीर की ओर आकर वह टकरा जाते हैं तो आप सामने की ओर आप हाथ पकड़े ताकि यह रॉड यदि एक दूसरे की ओर घूमना चाहते हैं तो यह फुल मूवमेंट या पूरा गोल चक्कर यहाँ पे लगा पाए। इसके लिए आप हाथ यहाँ पे थोड़ा लंबा करके पकड़ लीजिए। जहाँ पे आपको इस रॉड में मूवमेंट दिखता है वहाँ पे आप एक मार्क कर लीजिए। ये एक चिन्ह होगा एक प्रकार का जहाँ पे आपको पानी की संभावना है ऐसा लगता है, क्योंकि इस विधि का तो यही मतलब है दोस्तों। जहाँ पे आप यह रॉड पकड़ के चलते हैं और यहाँ पे एक दूसरे को रॉड क्रॉस करते हैं तो वहाँ पे पानी होता है ऐसा माना जाता है। कुछ बार तो आपको यह भी नज़र आएगा कि यह यल आकार के रॉड आपको पूरा का पूरा गोल चक्कर लगाते हुए नज़र आएंगे, जैसे आप वीडियो में देख पा रहे हैं। ऐसा माना जाता है कि जहाँ पे ज़्यादा पानी की संभावना होती है वहाँ इसका घूमना और ज़्यादा तेज होता है, तो वहाँ पे आप मार्किंग कर लीजिए और ऐसा मान लीजिए कि यह आपने एक बोरवेल पॉइंट फिक्स किया है। तो उसके बाद यहाँ पे आपको दूसरे आदमियों से भी वह चेक करना है, उनको भी यह विधि समझानी है, हाथों में उनको यह रॉड थमाने हैं और उनको भी कुछ उस ज़मीन के ऊपर घूमने के लिए आप बोल सकते हो ताकि दो या चार आदमी से आप वह पॉइंट फिक्स कर सके, क्योंकि हो सकता है एक आदमी से यहाँ पे गलती हो जाए। क्योंकि बोरवेल करना महँगी प्रोसेस है दोस्तों, तो यह ज़रूरी हो जाता है कि एक ही पॉइंट को हम बार बार चेक करें और अलग अलग विधियों से चेक करें, क्योंकि यह बोरवेल फेल ना जा सके। तो यहाँ पे जैसे देख पा रहे हैं, अभी हम दूसरे आदमी से यह चेक कर रहे हैं कि क्या वह पॉइंट ठीक उसी जगह पे दिखाई देता है या कुछ और ही दिखाई देता है। तो ऐसा तो नहीं होना चाहिए दोस्तों, क्योंकि एक ही जगह पे पानी जब एक आदमी को दिख रहा है तो दूसरे आदमी को भी सेम संकेत मिलने चाहिए, सेम उसी जगह पे भी उसको मूवमेंट नज़र आनी चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं हो पा रहा, क्योंकि हमने इससे पहले ही चेक किया था, मैंने यहाँ पे खुद चेक किया था, लेकिन वहाँ पे मुझे कुछ मूवमेंट नज़र नहीं आया था। पहले से ही बोरवेल की गई इस जगह पे हमने जब इस विधि से पानी चेक किया तो हमें यहाँ पे चौंका देने वाले रिजल्ट मिले। दोस्तों इस बोरवेल को थोड़ा बहुत पानी है, लेकिन जब हम इस विधि से चेक कर रहे थे तो हमें हर बार यह पानी अलग अलग जगह पे शो हो रहा था, यानी कि इस धातु में जो क्रॉस हो रहे थे वह हमें अलग अलग जगह पे नज़र आ रहे थे। और इसी बात को कंफर्म करने के लिए हमने और भी कई जगह पे हमने पानी चेक किया जहाँ पे पहले से ही बोरवेल है, और वहाँ पे हमें जब हम यहाँ पे चेक कर रहे थे तो वहाँ पे भी ऐसे ही रिज़ल्ट हमें मिल रहे थे कि यह क्रॉस हमें अलग अलग जगह पे नज़र आ रहे थे। काफ़ी सारे लोग इस यल आकार की रॉड से पानी चेक करने का दावा करते हैं, लेकिन कोई भी यह दावा नहीं करता कि 100 परसेंट वहाँ पे आपको पानी मिलेगा ही मिलेगा। ना ही कोई आपको यह बता सकता है कि यहाँ पे ज़मीन के अंदर कितनी गहराई में आपको पानी मिलेगा और कितना पानी मिलेगा, यह भी आपको कोई भी नहीं बताता। तो इस हिसाब से दोस्तों यह विधि भरोसे के लायक है नहीं, क्योंकि यहाँ पे आपको पानी मिलेगा ही मिलेगा ऐसा हंड्रेड परसेंट तो कोई भी दावा नहीं करता। हालाँकि यह रॉड एक दूसरे को क्रॉस करते हैं, यह चीज़ तो सही है दोस्तों, मैंने खुद भी यह एक्सपीरियंस की है, लेकिन मैंने अपने प्रयोग में पाया कि हर बार यह अलग अलग जगह पे हमें क्रॉस करके मिलती है या अलग अलग जगह पे घूमती हमें मिल रही थी। इसके पीछे विज्ञान की नज़रिए से देखने पर हमें यह पता चलेगा दोस्तों कि इस यल आकार की छड़ी का सेंटर ऑफ बैलेंस सेंटर में ना रह के यल आकार की जो छोटी डंडी है उस तरफ थोड़ा बहुत यह शिफ्ट हो जाता है। और जब भी हम अपने हाथों को सामने की ओर पकड़ते हैं ताकि यह जो यल आकार की रॉड है वह ज़मीन को समांतर रह सके, तो उस समय हमारी हाथ की जो मुट्ठी है उसका फोर्स उस डंडी पे या यल आकार की छड़ी पे लगता है, जिसके कारण जब हम चलते हैं तो थोड़ा बहुत हमारी जो मूवमेंट होती है हाथ की, उस वजह से यह सेंटर ऑफ बैलेंस थोड़ा बहुत इधर उधर खिसक जाता है और उसी की वजह से यह डंडी एक दूसरे की ओर घूमना शुरू हो जाती है। बस यही इसका एक साइंटिफिक रीज़न हम इसके पीछे दे सकते हैं और यही मुझे सच लगता है।
बस फिलहाल इतना ही दोस्तों। यदि वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। यदि आपके मन में कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करें और हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करें ताकि ऐसी वीडियो आप आगे भी देख सके। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय जवान जय किसान जय हिंदुस्तान। Thank you.